Welcome to A plus grade education centre. आज हम class 9 की प्रश्नावली 1.4 को सॉल्व करेंगे। आपका पहला क्वेश्चन है, उत्तरोत्तर आवर्धन करके संख्या रेखा पर तीन दशमलव सात छह पाँच को देखिए। इस संख्या को आपको संख्या रेखा पर आवर्धन करके देखना है। आवर्धन का मतलब होता है जूम करना। जिस तरह से आप किसी अपनी फोटो को जूम करके देखते हैं तो वो बड़ी दिखने लगती है, उसी तरह से आपको संख्या रेखा पर इस संख्या को आपको जूम करके देखना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये जो संख्या है वो किन दो संख्याओं के बीच में आएगी। तो देखिए यहाँ पर तीन दशमलव सात को देखिए, तीन दशमलव सात को, तो वो आपको मिलेगा तीन और चार के बीच में। ठीक है ना, यहाँ पर तीन दशमलव एक होगा, तीन दशमलव दो, इस तरह से। तो ये जो संख्या है तीन दशमलव सात वो आपको मिलेगी तीन और चार के बीच में। अब इस वाले यूनिट को, इस वाले टर्म को हम क्या करेंगे, जूम करेंगे। जब हम जूम करते हैं तो हमको एक संख्या रेखा ये सेकंड वाली मिलती है। इसमें आपको अब देखना है क्या, तीन दशमलव सात छह, तीन दशमलव सात तो हमको इस संख्या रेखा पर मिल जाएगा। देखिए हमने इसको क्या लिखा, तीन दशमलव जीरो, तीन दशमलव एक, तीन दशमलव दो, इस तरह से तीन दशमलव सात मिला हमको। ठीक है, अब हमें देखना है सात के आगे छह और चाहिए, तो तीन दशमलव सात छह हमको कहाँ मिलेगा, तीन दशमलव सात और तीन दशमलव आठ के बीच में। यहाँ पर हमको ये तीन दशमलव सात छह मिलेगा, सात तक है, सात के आगे हमको छह और चाहिए तो यहाँ पर मिलेगा। अब हम इस वाले टर्म को फिर से जूम करेंगे तो हमने तीन दशमलव सात को यहाँ पर क्या मान लिया, तीन दशमलव सात जीरो, फिर तीन दशमलव सात एक, इस तरह से आगे बढ़ते गए। यहाँ पर तीन दशमलव आठ को माना तीन दशमलव आठ जीरो। अब हमको यहाँ पर हम कहाँ तक आ गए, देखिए तीन दशमलव सात छह तक आ गए। अब हमको क्या देखना है, तीन दशमलव सात छह पाँच, वो कहाँ मिलेगा, तीन दशमलव सात छह, तो अब यहाँ पर सात छह एक, सात छह दो, इस तरह से चलेगा। तो तीन दशमलव सात छह और तीन दशमलव सात सात, इसके बीच में हमको तीन दशमलव सात छह पाँच मिलेगा। अब हम इस टर्म को फिर से जूम करेंगे तो यहाँ पर तीन दशमलव सात छह को हमने क्या माना, तीन दशमलव सात छह जीरो, फिर तीन दशमलव सात छह एक, तीन दशमलव सात छह दो, इस तरह से हमने आगे बढ़े तो यहाँ पर तीन दशमलव सात छह पाँच आ गया। ये देखिए हमको जो संख्या चाहिए थी वो हमको मिल गई, तो हमने इस संख्या को संख्या रेखा पर इस तरह से दिखा दिया। तो इस तरह से आपका पहला क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब हम करेंगे इसका सेकंड क्वेश्चन। आपका दूसरा क्वेश्चन है, चार दशमलव स्थानों तक संख्या रेखा पर चार दशमलव दो छह का बार को देखिए। यहाँ पर आपको संख्या दी गई है चार दशमलव दो छह का बार, ठीक है। तो इस जब चार दशमलव दो छह के बार को आप खोलोगे तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है, ये है चार दशमलव दो छह दो छह दो छह, इस तरह से ये आगे बढ़ता जाएगा।
आपको दशमलव के चार अंकों तक निकालना है, चार स्थान तक निकालना है, मतलब आपको चार दशमलव दो छह दो छह, दो अंक ये थे पहले से, दो अंक ये हो गए, तो इस तरह से आपको यहाँ तक आपको निकालना है संख्या रेखा पर इस संख्या को आपको दर्शाना है चार दशमलव दो छह दो छह को। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो ये संख्या दी गई है, ये संख्या हमें संख्या रेखा पर किन दो अंकों के बीच में मिलेगी। तो यहाँ पर आपको देखना है चार दशमलव दो को, तो चार दशमलव दो आपको कहाँ मिलेगा, चार और पांच के बीच में, तो यहाँ पर मिल जाएगा। अब हम इस वाले टर्म को क्या करेंगे, फिर से जूम करेंगे। तो हमने जूम किया तो अब क्या मिला, चार को हमने लिख दिया चार दशमलव जीरो, आगे आएगा चार दशमलव एक, चार दशमलव दो, चार दशमलव तीन, चार दशमलव चार, चार दशमलव पाँच, चार दशमलव छह, इस तरह से ये पांच तक आ गया। पांच को आपने क्या लिख दिया, पांच दशमलव जीरो। अब यहाँ पर आपको क्या देखना है, आप देखिए चार दशमलव दो तक तो आ गए, चार दशमलव दो ये मिल गया आपको। अब आपको देखना है चार दशमलव दो छह, तो चार दशमलव दो छह कहाँ मिलेगा, चार दशमलव दो और चार दशमलव तीन के बीच में मिलेगा, क्योंकि ये चार दशमलव दो के बाद आएगा चार दशमलव दो एक, दो दो, इस तरह से तो दो छह मिलेगा। तो इस वाले टर्म को अब हम क्या करेंगे, जूम करेंगे। जूम करने पर हमें फिर से एक संख्या रेखा मिलेगी। अब हम उसमें चार दशमलव दो छह मिल जाएगा, ये देखिए चार दशमलव दो छह मिल गया। अब हम देखेंगे चार दशमलव दो छह दो, तो दो छह दो कहाँ मिलेगा, चार दशमलव दो छह और चार दशमलव दो सात के बीच में मिलेगा। तो अब हम इस वाले टर्म को फिर से जूम करेंगे तो ये वाली हमें संख्या रेखा मिलेगी। यहाँ पर चार दशमलव दो छह था, उसको हमने लिखा चार दशमलव दो छह जीरो, यहाँ पर चार दशमलव दो छह एक, चार दशमलव दो छह दो, आपको क्या चाहिए था, चार दशमलव दो छह दो, तो ये आ गया चार दशमलव दो छह दो, ठीक है। अब आपको आगे देखना है चार दशमलव दो छह दो छह, ठीक है, तो ये कहाँ मिलेगा, ये आपको मिलेगा चार दशमलव दो छह दो और चार दशमलव दो छह तीन के बीच में। तो इस वाले टर्म को अब हम जूम करेंगे, तो जूम करने पर हमें ये संख्या रेखा मिलेगी। इसमें हमको देखना है चार दशमलव दो छह दो छह, तो चार दशमलव दो छह दो एक, चार दशमलव दो छह दो दो, चार दशमलव दो छह दो तीन, चार दशमलव दो छह दो चार, चार दशमलव दो छह दो पाँच, चार दशमलव दो छह दो छह, ये हमको वो संख्या मिल गई, ठीक है। हमको दशमलव के चार अंकों तक निकालना था, इसलिए हमने निकाला चार दशमलव दो छह दो छह, बार लगा था तो हमने इसको बार खोल दिया।
तो ये संख्या यहाँ पर हमने इसको प्रदर्शित किया। तो उम्मीद है कि दोनों क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको Class 9th के आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.